टीम इंडिया को सीरीज के दूसरे टीटमेंटी मुकाबले में साउथ अफरीका के खिलाफ तीन विकेट से हार का सामना करना पड़ा वही टीम इंडिया के टीटमेंटी कप्तान सूरे कुमार यादव का फैसला टीम इंडिया पर ही भारी पड़ गया 16 ओवर के बाद 88 रनों के साथ साथ विकेट के नुकसान पर सौथ अफरीका थी वही भारत ने 125 रन का टार्गेट दिया था जिसका पीछा करते हुए सौथ अफरीका का ही स्कोर रहा था हाला कि इसके बाद 78 और 88 ओवर में सूरे कुमार यादव की खराब कप्तानी ने मुकाबले का रूख ही पूरी तरीके से पलट कर रख दिया जिसमें टीम इंडिया की जीत सिर्फ इनी दो ओवरों में हार में तकबील हो गई वही कप्तान सूरे कुमार यादव का गलत फैसला टीम इंडिया पर भारी पड़ गया जिससे टीम इंडिया ने जीता हुआ मैच भी अपने हातों से गवा दिया वही मैच की बात की जो है तो सौथ अफरीका ने 88 के स्कोर पर 7 विकेट गवा दिये थे वही टीम इंडिया क अपने 4 ओवर के स्पेल में 5 विकेट चटकाए थे जबकि रवी विश्णोई को भी एक विकेट मिला स्पिनर्स के लिए मददगार पीच की बात कुछ जानते हुए और समझते हुए भी कप्तान सूरे कुमार यादव ने 70 ओवर की जिमेदारी अर्शिदीप को सोब दी थ था और उन्होंने मेहज दो रन दिये थे अर्शिदीप के ओवर से 12 रन आ चुके थे मैज की नाजुक सिती और स्पिनर्स को मिल रही मदर के बावजूद भी कप्तान सूरे कुमार यादव ने वही गलती की जो अठारवे ओवर डालने के बाद उन्होंने आवेश खान को सूरे कुमार का ये दाव भी एक दम उल्टा ही पड़ता हुआ नजर आया आवेश की खिलाफ कोड़ी ने लगातार दो चौके जमाते हुए दबाव को बिल्कुल ही खतम कर दिया वही अठारे ओवर खतम होने के बाद साउथ आफरीका को जीत के लिए सिर्व तेरा रन चा अगर वो ऐसा करते तो शायद मैच का रिजल्ट कुछ और हो सकता था क्योंकि कोड़ी स्पिन की खिलाव संगर्श करते हुए नजर आ रहे थे अगर उस समय उनको विकेड मिल जाता तो टीम इंजिया की जीत पक्की हो जाती हाला कि कप्तान सूरे कुमार का फैसला ही टीम इंडिया पर भारी पड़ता हुआ नजर आया जिसके मज़े से टीम को जीता हुआ मैच हाना पड़ा